नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही यूट्यूब चैनल Alok's vlog पर। दोस्तों, जैसा कि अपनी अलग अलग वीडियोज में मैं आप लोगों से बताता रहता हूं कि इस बार हमारे यहाँ का जो मानसून रहा वो बहुत ही ख़राब रहा। बारिश नहीं हुई, धूप इतनी ज़्यादा तेज़ कि शायद जो है इतनी तेज़ धूप गर्मियों में कभी हुई हो। और इस धूप के अंदर जो जलन और एक उमस सी होती है कि हम लोग को लगता है कि हमारे हमारे शरीर के अंदर से जैसे लग रहा है कि सब कुछ निचोड़ा सा जा रहा है। तो सोचिए, ये प्लांट्स जिनके लिए नमी सब कुछ मायने रखती है, वातावरण के अंदर अच्छा मॉइस्चर जिनको पसंद होता है, उन बेचारों की इस टाइम पर जो है इस अजीब से वातावरण के अंदर क्या हालत हो रही होगी। फिर भी सितंबर का मंथ चल रहा है और इस मंथ में जो है हमें बहुत सारे अपने आगामी गार्डन वर्क के लिए जो है वो प्रिपेयर होना होगा और बहुत सारी चीज़ें जो है इस मंथ में हमको करना होता है। उसी क्रम में मैंने अपने सारे रोज़ प्लांट्स को यहाँ पर देखिए कलेक्ट कर लिया है। जितनी इनके अंदर काट छाट करनी थी वो सारा कुछ कर लिया है। फ्लावर्स भी ख़राब जो थे वो सब हटा दिए। ये बहुत ही प्यारा फ्लावर था, अभी ये पूरी तरीके से फेड नहीं हुआ था, लेकिन मैंने इसको भी हटा दिया। और जितनी सूखी ब्रांचेस थी, जली हुई पत्तियाँ थी, जले हुई ब्रांचेस थी, सबको मैंने कट करके निकाल दिया। और जितने भी पॉट हैं सभी की मिट्टी की जो है वो गुड़ाई कर दी है। अब अगला काम जो करना है वो है इनको खाद देना, क्योंकि काट छाट पूरी हो चुकी है। जो सकर्स निकलते हैं इनके अंदर से, जैसे कि यहाँ नीचे से बिल्कुल एकदम ग्राफ्टेड पार्ट के, वो किसी किसी में आ गए थे, वो मैंने कट करके निकाला। और अब जो है सिर्फ हेल्दी हेल्दी ब्रांचेज और ग्रोथ वाली ब्रांचेज जो हैं वो बची हुई हैं। इसके बाद अब हमको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है और जो चीज़ें अपने प्लांट्स में हमको समय-समय पर करनी है वो आप लोगों के साथ मैं अब शेयर करूँगा। दोस्तों, सबसे पहला काम हमको जो करना है वो है अपने पौधों की मिट्टी की समय-समय पर गुड़ाई। चाहे जितनी खाद हम दे दें, लेकिन अगर ऊपर की मिट्टी जो है उसकी परत बिल्कुल एकदम टाइट सी रहती है और एकदम कड़ी सी हो जाती है, तो मिट्टी के अंदर जो एयरेशन होता है, मतलब हवा का प्रवाह होता है, वो अच्छे से नहीं हो पाता, जिसके कारण पौधा हमारा जो है वो अच्छी ग्रोथ नहीं कर पाता। पहला काम ये करना है। दूसरा काम जो है, 15 से 20 दिन के अंतराल पर अपने पौधों को जो है खाद देना। खाद की क्वांटिटी भले ही कम हो, लेकिन फ्रिक्वेंसी जो है आपको यही बनाकर रखनी है। मतलब आपको हर 15 से 20 दिन के अंतराल पर अपने पौधों को खाद ज़रूर देना है। अगला जो काम हमको करना है वो है अपने पौधों के ऊपर जो है नीम ऑयल या इमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे।
नीम ऑयल का स्प्रे कर रहे हैं तो पंद्रह दिन के अंतराल पर करिए। एमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे कर रहे हैं तो महीने में एक बार आप कर सकते हैं, क्योंकि आपका ये पौधा जो है एफिड्स का बहुत आसान टारगेट होता है। मेनली अगर बात करी जाए आपका ये ग्राफ्टेड रोज अगर है। अगला जो काम है वो है फंजीसाइड का स्प्रे और फंजीसाइड का मिट्टी में जो है फंजीसाइड पाउडर को मिट्टी में मिलाना। हर महीने आपको पंद्रह दिन के अंतराल पर अपने पौधों के ऊपर फंजीसाइड का स्प्रे करना है और मिट्टी में जो है हर महीने आपको थोड़ा थोड़ा करके आधा चम्मच या फिर एक चम्मच फंजीसाइड ज़रूर मिक्स करना है। जब भी आप 20 दिन के अंतराल पर खाद दे रहे हैं, खाद के साथ ही आपको करना है। यहाँ पर मैंने अपने पौधों को देने के लिए ये जो खाद निकाल रखी है, इसके अंदर ये मेरी गोबर खाद है, अच्छी डिकम्पोज, दो मुट्ठी मैंने ले रखी है, एक मुट्ठी मैंने ये नीम खली ले रखी है और दो चम्मच मैंने ये बोन मील लिया है। और इन सबको जो है इनके साथ मुझे फंजीसाइड भी डालना था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो है कल मेरा फंजीसाइड जो है वो सारा ख़त्म हो गया और आज बारिश हो रही थी जब मैं लौट रहा था, तो इस वजह से मैं फंजीसाइड नहीं ले पाया। तो कल मैं ऊपर से जो है फंजीसाइड दोबारा से मिला दूँगा, लेकिन ये खाद जो हमको देनी है, ये फ्रिक्वेंसी हमको हर जैसे 20 से 25 दिन के अंतराल पर अपने पौधों के अंदर रखनी ही रखनी है, क्योंकि गुलाब का जो पौधा होता है इसको बहुत अच्छी क्वांटिटी में जो है वो फास्फोरस चाहिए होता है और नाइट्रोजन की मात्रा अच्छी चाहिए होती है ग्रोथ के लिए, और पत्तों में चमक तभी दिखाई देगी जब आप नीम केक जैसा कुछ इसको देंगे। तो मैंने यहाँ पर नीम खली का पाउडर डाला है जिसके अंदर अच्छी क्वांटिटी में नाइट्रोजन मिल जाएगा, बोन मील दी है जिसमें फास्फोरस अच्छा मिल जाएगा, और साथ ही साथ कंपोस्ट मैंने दी है जिसमें सभी तरीके के माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिएंट्स इसको मिल जाएँगे। आपका नीम खली भी जो होता है ये भी जब डिकम्पोज होता है तो सारे माइक्रो और मैक्रो न्यूट्रिएंट्स को रिलीज करता है, तो ये भी कहीं ना कहीं आपके पौधों के लिए बहुत ही अच्छा होगा। तो ये काम जो मैंने आप लोगों को बताया, अभी इस टाइम पर काट छाट कर लीजिए पौधों के अंदर। पत्ते अगर जले हों तो घबराइए नहीं, क्योंकि ग्राफ्टेड रोज के लिए ये ग्रोथ का टाइम अब शुरू होने वाला है। और अगर इस टाइम पर मैं जो जो चीज़ें बता रहा हूँ अगर आप कर लेते हैं, मिट्टी की गुड़ाई, इनके अंदर जो है खाद 20 से 25 दिन में विद फंजीसाइड डालना, इमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे मिट, और साथ ही साथ जो है आप नीम ऑयल, नीम ऑयल अगर आप डालते हैं तो नीम ऑयल का भी इस्तेमाल आप अपने पौधों के ऊपर कर सकते हैं। और जो कटिंग सटिंग मैंने बताई वो सब कर लीजिए। बहुत सारे लोगों के प्लांट में सकर्स निकल गए होंगे, वो सब भी करके जो है पौधों को रेडी कर लीजिए। अब समय आ रहा है और जब तक जो है सितंबर अक्टूबर का टाइम ना आए, जब तक धूप में थोड़ा ठंडक सी नहीं आ जाती। अभी जो गर्म, गर्माहट है धूप के अंदर, वो इनको अभी भी जला सकती है। तो कोशिश ये कीजिए इनको ऐसी जगह पर प्लेस करके रखिए जहाँ पर इनको मॉर्निंग की दो से तीन घंटे की धूप मिल जाए या फिर पूरे दिन में दो तीन घंटे की डायरेक्ट सनलाइट मिल जाए, उसके बाद ये पूरे दिन शेड में रहें। फिलहाल ये सारे तरीके आप लोग अपनाएंगे। I hope कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा। ऐसी किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलेंगे आप लोगों से किसी नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए bye bye and take care.